आने वाली 15 बड़ी कोमेडी फिल्म है जिनके अंदर हमें भर भर के कोमेडी देखनों को मिलने वाली है और ये फिल्म है 2024 से लेकर 2025 तक आने वाली है वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग होने वाली है तो वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करना तो चलिए करते हैं वीडियो को स नंबर 15 पर है विक्की विद्या का वो वाला वीडियो इस फिलिम में हमें राजकुमार राओ और त्रिप्ति डिमरी जैसे कमाल के एक्कर से दिखाई देंगे इस फिलिम को डारेक्शन दिया है राज शांडिल्ये ने जिन्होंने ड्रीम गल और ड्रीम गल टू जैसी फिल्म बूलयय फ्रेंचाइस की थर्ड फिलिम होने वाली है भूल बूलयय टू बोक्स ओपस पर ब्लोक बश्टरीड साबित हुई थी मूवी की लीड रोल में एक बार फिर से कारतिकारियन देखनों को मिलने वाले है और वही उनके साथ हमें त्रिप्ति डिमरी और असली मंजू बूली का यानि विद्याबालन नजर आईगी जिसके लिए ओडियन्स काफी ज्यादे एक्साइटेड है खबरों की माने तो हमें भूल बूलयय थरी में अक्षे कुमार का केमियो भी देखनों को मिल सकता है ये मूवी दिवाली के मोके पर यानि एक नुवेंबर दोहजार देखनों को मिलने वाले है इस फिल्म को एहमत खान डारेक्ट कर रहे है ये फिल्म 20 दिसंबर 2024 में रिलीज होने वाली थी लेकिन अब ये मूवी 2025 में देखनों को मिलेगी नमबर 12 पर है एक अंटाइटल फिल्म जिसमें हमें संजदत और अर्शद वार्सी की जोड़ी देखनों को मिलेगी ये जोड़ी हमें काफी सालों बाद एक साथ देखनों को मिलेगी इन दोनों की जोड़ी हमें मुन्ना भाई MBBS और लगे रहो मुन्ना भाई में नजर आई थी इस फिल्म को सिद्दान सचेदेव डारिक्ट करेंगे फेंस का केना है की ये मुन्ना भाई थीरी हो सकती है लेकिन ऐसा नहीं है ये दूसरी फिल्म होने वाली है ये फिल्म हमें 2055 में देखनों को मिलेगी नम्बर 11 पर है जोली एलेल भी थी ये जोली एलेल भी फ्रेंचेज की तीसरी फिल्म होगी जोकि कोट रूम ड्रामा मुवी होने वाली है जोली एलिल भी 3 में हमें अक्षे कुमार और अर्शेद वार सी नजर आने वाले है और हूमा कुरेशी, अमरीत राओ और सुरप शुकला भी दिखाई देने वाले है इस फिलिम में दोनों जोली का फेस ओफ होगा जिसको देखने में काफी मज़ा आने वाला है ये कोट रूम कोमेडी मुवी 10 अप्रिल 2025 में रिलिज होगी नमबर 10 पर है सन ओफ सर्दार 2 ये बोली वुड की तरफ से आने वाली काफी बड़ी कोमेडी फिलिम होने वाली है जिसको डारिक्शन देंगे विजे कुमार अरोडा सन ओफ सर्दार 2 सिक्वल होने वाली है 2012 माई सन ओफ सर्दार मुवी का जो सामे ओडियंस को काफी पसंद आई थी खबरों की माने तो सन ओफ सर्दार 2 की स्टोरी एक दा मलग होने वाली है जी हाँ इस मूवी का पेले पार से कोई भी लेना देना नहीं होगा इस मूवी की लीड रोल मा जे देवगन, मुर्नाल, ठाकूर, संजेद, तोर रवी किशन नजर आएंगे ये फिलिम दो हजार पच्चिस में रिलीज होगी नमबर नैन पर है भूद बंगला ये अक्षे कुमार की आने वाली काफी बड़ी होरर कोमेडी फिलिम होगी इस फिलिम को डारिफ्ट कनने वाले है प्रीय दडशन अक्षे कुमार और प्रीय दडशन ने पेले भी कई सारी कोमेडी फिलमे बनाई एक साथ जैसे हेरा, फेरी, भूल, वुलया, भागम, बाग, गरम, मसाला और खट्टा मीटा और अप कई सालों बाद ये दोनों मिलकर एक और कोमेडी फिलिम बना रहे है भूद बंगला फिलिम की लीड रोल में हमें अक्षे कुमार परे श्रावल राचपाल यादव और असरानी दिखाई देंगे ये फिलिम दोहजार पच्चिस में रिलीज होगी नमबर एट परे स्त्री थ्री स्त्री थ्री की स्क्रिप्ट लिखी जा चुकी है History 3 के में विलन अक्षे कुमार होने वाले है History 3 में हमें श्रद्दा कपूर और अक्षे कुमार कामना सामना देखनों को मिलेगा जिसको देखने में काफी मज़ा आने वाला है History 3 2025 में रिलीज होगी नमबर 7 परे दाराजा साफ ये साउथ की आने वाली सबसे बड़ी होरर कोमेडी फिलिम होगी जिसको 400 करोड के बड़े बज़ट में बनाया जा रहा है इस मूवी में हमें प्रभास के साथ तीन इरुइन्स देखनों को मिलेगी मालवी का महोनन नीदी अगरवालू रिद्दी कुमार इस फिलिम को डारिक्ट किया है मारूती ने प्रभास को हमने एक्षन करते हुए तो काफी फिल्मों में देखा है लेकिन दाराजा साप में प्रभास हमें पेली बार कोमेडी करते दिखाई देंगे ये फिलिम 10 अप्रेल 2025 में रिलीज होगी नमबर 6 पर है नो इंट्री 2 ये साल 2005 माई नो इंट्री फिलिम का सिक्वल होने वाली है जिसे डारेक्शन देंगे अनिस बजमी नो इंट्री 2 में हमें वरुन धवन दिल जी दोसान जो रर्जुन कपुर दिखाई देंगे खबरों की माने तो नो इंट्री 2 की शुटिंग 2025 में शुरू होगी और ये फिलिम 2025 के एंड में रिलीज होगी नमबर 5 पर है धमाल 4 ये धमाल फ्रंचैजी की 4th फिलिम होगी जो आने वाली काफी बड़ी कोमेडी फिलिम होने वाली है इस फिलिम को डारिक्ट करेंगे इंद्री कुमार जिनोंने धमाल फ्रंचैज के सबी पार्ट को डारिक्ट किया है धमाल 4 में हमें अजे देऊगा नर्शयद वार्सी, जावेज, जाफरी, डितेज, देस, मुकोर, संजदत दिखाई देगे धमाल 4 रिलीज होगी 2025 में नंबर 4 पर है गोल्माल 5 ये फिलिम बोली वुड की सबसे मच अवेटेड कोमेडी फिल्म है ये गोल्माल फ्रंचैज की 50 फिलिम होगी इस फिलिम के पिछले चारों पार्ट बोक्स ओफिस पर हिड़ साबित हुए गोल्माल 5 की अनौसमेट काफी समय पेल हो चुकी है गोल्माल 5 को हमेशा की तरह रोही शेटेड आरिक्ट करेंगे इस फिलिम में अजे देवगा नर्शद वार्सी तुशार कपूर शेरियस तल पड़े और कुनाल खेमु जिससे एक्टर्स दिखाई देने वाले है ये फिलिम दो हजार पच्चिस में रिलीज होगी जैसे क्रिस्पस में सब लोग बोलते हैं न संता आएगा संता आएगा सबको पता है घंडा आएगा नमबर 3 पर है अवारा पागल दिवाना 2 ये फिलिम कल्ट कोमेडी मुवी अवारा पागल दिवाना का सिक्वाल होने वाली है इस फिलिम में हमें काफी दमदार कोमेडी देखनों को मिली थी अवारा पागल दिवाना 2 का अनौन्स कर दिया गया है इस मच अवेटेड कोमेडी फिलिम में हमें अक्षे कुमार, परेश, रावल, सुनील, छेटी, अर्शाद वार्सी और संजदत दिखाई देने वाले हैं ये फिलिम काफी बड़ी मल्टी स्टारर कोमेडी फिलिम होगी जिसको एमत खान डारेक्शन दे सकते हैं ये फिलिम हमको 2025 में देखनों को मिलेगी नमबर टू पर है हाउसफुल फाइफ बोली वुड की सबसे पॉपुलर सीरीज में से एक है ये हाउसफुल फ्रेंचैस की 50 फिलिम होगी ये बोली वुड की तरफ से आने वाली काफी बड़े बज़ड की कोमेडी फिलिम होगी जिसको मेसियू 375 करोड के बड़े बज़ड में बनाया जा रहा है इस फिलिम को दोस्ताना फिलिम के डारेक्टर तरुन मनसुकानी डारेक्ट करेंगे इस फिल्म के लीड रोल में हमें अक्षे कुमार के साथ रितेज, देस, मुक, संजद, अता, भिशेक, बच्चन, नाना, पाटेगर, फर्दिन खान नजर आएंगे ख़बरों के मताबिक हाउसफुल फाइफ एकदम नई अंदाजमा आने वाली है फिल्म को एक कोमेडी थिरिलर बताया जा रहा है और इस फिल्म के अंदर होने वाली कहानिया में हसा हसा कर लोट पोर्ट कर देगी आउसफुल फाइफ छे जून दो हजार पच्चिस में रिलीज होगी नमबर वन पर है हेरा फेरी थिरी हेरा फेरी थिरी बोलीवुड की सबसे मच अवेटेड कोमेडी फिल्म है जिसका ओडियंस काफी बेसबरी सी इंतिजार कर रही है इस फिल्म में हमें एक बार फिर से अक्षे कुमार परेश रावालोड सुनिल शेटी की आईकोनिक जोड़ी देखने को मिलेगी खबरों की माने तो संजदत हेरा फेरी थिरी में फनी विलन के रोल में दिखाई देने वाले है हेरा फेरी थिरी हमें 2025 में देखने को मिलेगी तो गाईज ये थी आने वाली टोप 15 बड़ी कोमेडी फिल्म है बोक्स ओफिस लाने के लिए पूरी तरीके से तयार है वेसा आपकी फेवरेट कोमेडी मुवी कौन सी है कमेंट करके बताओ